एगनस कास्टस होमेपैथी के लिए जो मेडिसन्स हैं सेक्शल वीकनेस के लिए बहुत ज़्यादा प्रिसक्राइब की जाती है और बहुत ज़्यादा लोग यूज भी कर सकते हैं आज मैं बताऊंगा जो अथेंटिक और लिटरेचर हैं जो वर्ड लेवर की बुक्स हैं वो क्या बोलती हैं कि ऐसे मेडिसन्स लेने के कितने फैदे हैं और कितने नुकसान हैं तो इस वीडियो के अंदर आपको समझ जाओगे तो सबसे पहले ही आपको ये समझने की जरूरत है इस वीडियो को पूरा देखिए का रेड कलर का बटन दबा कर और गंटी दबा कर मेरे चैनल को जूरूर सब्सक्राइब कर लाजम बात करेंगे प्रीमचर एजैकुलेशन और जिसको हम सेक्शुल वीकनेस इनफर्टिलिटी बोलतेते हैं और इस चैनल पर सभी लोग तब ही आते हैं जब वो होमेपेथिकी मेडिसन वो एक दिन के अंदर ठीक करने वाली साथ दिन के अंदर ठीक करने वाली पर्मानेंट ट्रीट वेंट मा सेक्शुल वीकनेस तो इसकी कितनी सारी मेडिसन आपने ले ली है अब तक ठीक नहीं हुए हो आज मैं उसका आपको कारण बताऊंगा और उसको ठीक करने के तरीक के भी बताऊंगा यह इतना मुश्किल नहीं है हमेपेथि में हो सकता है आपने कोई ऐसी वीडियो देख ल सब्सक्राइब तो इस चैनल के बारे में अगर नए है तो मैं पता दूँ हमारा किसी भी कमपनी साथ कमिशन बेस अजन्ट नहीं है हम ना यह किसी कमपनी का प्रड़क्ट या मेडि साथ ख्रीदने लिए बेचने के लिए हम देखते हैं तो हम जो भी सच है वही बात करते ह तो आज हम बात करते हैं कि ऐसा प्रीमचर अरेक्टाल डिसफंक्शन आप तक ठीक क्यों नहीं हो रहा है तो सबसे पहले जिनको ये तकलीफ है उनको ये समझना चाहिए कि अरेक्टाल डिसफंक्शन और इंफर्टिलिटी है इन दोनों में बहुत ज़्यादा फर्क है ठीक है क्योंकि इन फर्टिलिटी होता है कि बच्चे पैदा करने की समर्था ना होनी सेक्शुल वीक्नेस और अरेक्टल डिसफंक्शन और दोनों अलग लग चीज है कई लोग इन दोनों को एक साथ ले लेते हैं अब कभी कभी क्या होता है कि सेक्शुल वीक रसा तो वीक होता है पर बच्चे पैदा करने के लिए जो वीरे के अंदर कटानों चाहिए जो असकंदर पूरे होते हैं इसलिए कई लोग डिप्रेशन में चले आते हैं सूसाइड कर लेते हैं कि अरेक्टल डिसफंक्शन है उनको लिंक के अंतर तिनाव नहीं आता तो बच्चे नहीं पैदा कर पाएंगे ऐसा कुछ नहीं है दोनों कंडिशन अलग लग है बच्चे पैदा ना कर पाना और अरेक्टल डिसफंक्शन है इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि आप बच्चे नहीं पैदा कर सकते हो वीरे के अंदर कटानुआ पूरे होते हैं चाहे सेक्शल वीक्नेस कितनी मर्जी हो तो सबसे पहले समझना जरूर ही है उसके बाद है कि 80% लोग जो 80% लोग हैं उनको मैडीसन की जुरूर्ति नहीं है उनको सेक्शल वीक्नेस इरेक्टल डिससcker प्रिमचुर जरीकृलिशन है इनी सर्antu 20% लोगों को वह इसको वह उतिछल दते हैं यह मैं क्यों बोला हूँ इसकी मैं प्रूव करूँगा आपको एक्जेंपल दूँगा जिससे आपको समझा जाएगा कि आपको सेक्शल वीकनस थी नहीं आप इतनी सारी मेडिसन लेकर जल्द बाची में डिप्रेशन में होने की वजए से और ज्यादा आप कमजोर वीक हो ग पावर है वह आपके अंदर कम क्यों हो रही है आपको ट्रीटमेंट किसकी जरूरत है आपको बढ़ाने वाली मेडिसन की जरूरत है जहां जो बमारी से कम कर रही है उसको ठीक करने की जरूरत है तो इसलिए सबसे पहले ही आपको अंसर मिल गया होगा कि आप ट्रीटमेंट अब तक क्या लेते हो, आप कहीं पे भी जाते हो, कमजोर होगे हो, कमजोरी को दूर करने के लिए दवा दे दो, एगनस कास्टस लेली, लेकोपोडिम लेली, नूफर लेली, डेमयाना प्लांट लेली, डेमयागरा फोट लेली, तो आप सीधा बढ़ाने के चक्कर में लग जाते हो, पर सेक्शुल पावर कभी तो आपके अंदर ठीक थी, तो उसके बाद कुछ तो बमारी होई होगी, जिसकी वज़ासे वो कम हो रही है सेक्शुल पावर आपके अंदर, तो उस बमारी को ठीक करने की जरूरत है, तो मेडिसन आप बढ़ाने वाले कितनी मर्जी खालो, उस बमारी की वज़ासे फिर आजाएगा, तो सबसे पहले तो यही पता होना चाहिए, आपको ट्रीटमेंट लेना किस चीज का है, उसके बाद है, अब हम एक्जेम्पल देता हूँ, मैं आपको कुछ की आपको सेक्शुल वीक्रिस है नहीं, अरेक्शन है, फेल हो याती है, आप जैसी अपने पार्टनर के पास जाते हो, पार्टनर के पास जाने से तो पहले लिंक के अंदर पूरा तनाव होता है, पर जैसी आप अपने पार्टनर के पास जाते हो, जब पास जाती है, अरेक्शन है, गायब हो याती है, लिंक के अं दर से चिप चपा पानी चूटने लग जाता है ठीक है तो दूसरा है जब आप सोए होए होते हो तो तब क्या होता है लिंक के अंदर पूरा तनाव आ जाता है और जब आप जग जाते हो तो लिंक के अंदर फिर से डीला पन हो जाता है तीसरा है जब आपका ध्यान सेक्स की कि तर्फ है नहीं आपको सोची नहीं रहे कोई औरोटिक मिटीरियल के बार में सोची नहीं रहे हो तब एकदम से स्ट्रॉंग एरेक्शन आती है वह 10-15 मिन्ट तक बनी रहती है पर जब आपको जुरूरत होती है लिंक अंदर तनाव की तब होती नहीं है अगर यह ऐसी हालत आपके साथ हो रही है तो इसका मतलब आपको सेक्शल वीकनेस दोस्तों ही नहीं आपको डिप्रेशन हो रहा है आपको स्ट्रेस हो रहा है अब देखिए अब कैसे पता लगाएं कि यह सारा को स्ट्रेस की वज़ेस हो रहा है जब भी आप स्ट्रेस में हो गए तो लिंक का स सपलिएों में से क्या होता है गर्मी निकलती रहती है हीस होती है यह घ्रमी में सरह निकलती रहत आए तो स्ट्रेस के लिंग वह लिए हिस्से निकाल कर भौडि के दूसरे हिस्थों में बहुत बेज देती गंगार्यम की पॉन की जरूरत लिंग वाले हिस्से में नहीं समझती है जब बंदा की चिंता में होता है तो उसको वहाँ से निकाल कर वो बॉडी के दूसरे हिस्सों में बेज देती है तो स्ट्रेस के दुरान ऐसा होता है तो ऐसी अगर आपके सा एरेक्शन फेल्ज हो रही है पर्टनर के पास जाती लिंक एंदर डीला पणा पणा याता है नीन के दुरान खीक रहती है पर जैसे उठते हो गायब हो जाती है जब आपका द्यान सेक्स की तरफ नहीं होता है तो इरेक्शन रहती है तो उसका मतलो आप डिप्रेशन में हो सबसे ज्यादा है क्योंकि हमारी body computer या machine नहीं है कि उसको switch छोड़ा तो चलपड़ा आफ कर दिया तो बंद हो गया अगर शरीर को आप over activate करोगे सारा दिनी बटन दबाते रहोगे कि देखते हैं erection होती है कि नहीं होती है जब जरूरत होगी तब वह होगी नहीं तो ऐसे damage नहीं करना है कई लोग ऐसा करकर के भी अपनी body को damage कर लेते हैं उसके बाद क्या weakness अब क्या होता है कईयों से दोड़ा तो जाता नहीं है चलानी जाता है उनको थोड़ा सा सैकल चलाती उनकी सांस फूल जाती है यहां से वहां तक कुछ exercise करने में कुछ समान यहां से वहां रखने में उनकी सांस फूल जाती है तो दोस्तो जब आपका शरीरी कमजोर है तो link भी उसके साथ जुड़ा हुई हिस्सा है तो उसकी power अलग से कैसे बढ़ जाएगी तो आपको पता करना है कि आपके शरीर में क अब आपको पता लग गया होगा कि आप जो 80% तक लोग हैं वो इस category में फाल कर रहे हो जिनको sexual weakness की medicine की जरूर थी नहीं नहीं उनको sexual weakness थी उनको बस अपनी mind को ठीक करने के लिए medicine की जरूर थी mind की कुछ repair करने की जरूर थी कुछ सोच बदलने की जरूर थी कुछ बमारी की पता करने की जरूर थी जिसकी वेज़ा से कमजोरी आ रही थी उनको अब चलते हैं 20% की और जिन लोगों को वाके हम मानते हैं कि इनको sexual weakness है, rectal dysfunction की दिक्कत है तो उनको भी हम ठीक कैसे करें उनके बारे में बात करते हैं जो लंबे समय से masturbation करते आ रहे हैं तो उनको भी ये stimulate करते रहना तो ऐसे बार बार लिंक के अंदर तनाव लाने को चाहिए हम दमाग से लाएं सोच करकि मैं चेक करता हूं लिंक के अंदर तनाव आता है कि नहीं आता है चाहिए हम masturbation करें तो damage same ही है, machine नहीं है हमारी body तो सही time पे erection नहीं होगी तो ये नहीं करना है ये बहु उपसान पहुचाती है क्योंकि क्या होता है आपको मालो जैसे मैंने बताया टाइफएड की वज़ए से sexual weakness हुई थी अब जरूरत आपको किसकी चीज की थी erectile dysfunction के लिए आपको जरूरत थी टाइफएड के बाद जो कमजोरी आती है उसको ठीक करने की उसकी वज़ा से आपकी जो लिबिडियो है जो सेक्स करने की इच्छा है जो erection में प्रॉलम है जो लिंग में तनाव है वो उसकी वज़ा से कम हो रहा है आप कहा चलेगे टेस्टी स्राउंट बढ़ाने वाड़ किस चीज का है ऐसे मेडीसन नहीं खानी चाहिए जिनको लो बैक एक रहती है जिनकी कमर में दर्द रहता है क्यörकि आपको पता होना चाहिए कि हमारी कमर में से लिंक की तरफ कंट्रोल से निकलती है जैसे आप दुमाग में सोचते ही कि सैक्स करना उन आपको तू के बाद किसी के दर्द है तो उसको sexual weakness, premature ejaculation, rectal dysfunction हो जाएगी तो उसको जरूरत कहां पर ठीक होने की अपने कमर दर्द को ठीक करने की अपने हड्डियों के मन के ठीक करने की डिस्क को प्रलैपस है उसको ठीक करने की तो टैसी स्टोंड बढ़ाने वाली medicine खा रहा है होमेपथी की तो क्या मिलेगा उससे कोई benefit नी मिलेगा उससे damaging होगा उसका दूसरा का है स्पर्मटोरिया होता है कहियों को स्पर्मटोरिया क्या होता है कि पशाब करते वाक्त उसके साथ स्फेय स्फेय कलर का चिपचपा पाणी निकलता रहता है nightfall होता रहता है अब क्या करते है nightfall का वो proper treatment नहीं लेते तो nightfall का सबसे बड़िया treatment है शाम को खाली पेट सोना क्योंकि nightfall हमेशा तभी होगा जब आप बहुत ज़दा ताक्तवाली चीज़े खाने लग जाओंगे क्योंकि इस condition में क्या होता है खाने पीने में बदहजमी की वज़ा से 90% लोगों को nightfall होता है अगर उसको आप ठीक कर लोगे शाम को खाली पेट रखना शुरू कर दोगे तो nightfall अपने आप ही ठीक हो जाएगा अब क्या करते हैं आपको nightfall होने लगा आपको किसी ने बता दी है कमजोरी आ रही है आप चने खाने लगे गुड़ खाने लगे गी खाने लगे तो ये तो इसको और ज़्यादा पन नुकसान पहुचाते हैं उपर से आपको श्रीर भी कमजोर हो जाएगा ऐसे नहीं करना है खाली पेट सोना शुरू करना है तो nightfall आपका ठीक हो जाएगा उसके बाद जो weakness हो भी चली जाएगी और सबसे ज़्यादा है अलकोहल ये permanent ही डैमेज कर देती है आपने सुना भी होगा ये जो आप होमेपेथी medicine लेते हैं सारे दस-दस medicine आप 20-20 बूंदें आपको बताया जाता है दिन बर लेने के लिए तो इसके लिए आप आप जाएगे NCBI site के उपर उसके उपर आप बरे अथाईल alcohol जो होमेपेथी का अलकोल होता होता है तो इसके क्या नुकसान है तो आपको पता लग जाएगा कि ये अलकोहल है जो होमेपैथी की ये अलजाइमर डिजीज भी कर सकती है पारकिंसन भी कर सकती है गुर्दे भी फेल हो सकते हैं आपके इतनी अनसेसरी था इलकोल लेने से ये होमेपैथी है ये नहीं कि दिन बार 20-20 बूंदे लेते रहना ये होमेपैथी नहीं है दोस्तो ये होमेपैथी बील्कुल भी नहीं है तो ऐसे लेने से गुर्दे कुराब हो जाएंगे हाट भी फेल होसकता है पर्मानेट डेमज होसकता है टेस्टी श्टांड और सैक्शल वीक्नेस तो ये तो बील्कुल लिवर को डैमेज पहुचाती है था एलकॉल तो होमीपैथी लेनी चाहिए ऐसे बूंदों वाली दवाईयों के चक्र में नहीं पढ़ना चाहिए पहली बात तो यही है कि आपको वीकनेस है यह नहीं है मेडिसन की जरूरत है के नहीं है तो यह सोचना चाहिए लिवर इंफेक्शन है किसी को हैपेटाइटेस है फैटी लिवर है लिवर का साइज बढ़ गया है तो उन लोगों को वी 20% के अंदर आते हैं उनको सेक्शल वीकनेस रहती रहती है क्योंकि लिवर अगर ठीक नहीं करना बहुत जरूरिये शूगर नहीं की शूगर बढ़ी रहती है वह हिस्कटेगरी के अंदर आते हैं इन डिजेशन जिनको रहती है बढ़ हजमी की प्रावलम जिनको रहती है वह हंटी पर इस कटगरी से बाहर हो सकते हैं शाम को खाना चोड़ कर खाली पेट रखकर और ताक्तवाली चीज्ञें बंद करकर क्योंकि जिसको भी प्रीम चुख्राबुएशन। काम आपने पता करना है आपको तकलीफ हुई क्यूं है आपको वाकि inanок Bring into Хाइजान करते हैं की कि सारे लोग मेडिसन आरे पर उनका लराज नहीं हो रहा हैं तो आपको पता लग गया होगाbekि आपको पहले यही बात है कि आपको sexual weakness ठीक है नहीं थी आप बिना कारण जाने उसकी medicine खा रहे हो आपका सारा शरीर कमज़ोर हो रहा है दोड़ा आपसे जाता है नहीं बैठते उरते में आपका सांस फूल जाती है तो भाई sexual weakness कैसे ठीक हो जाएगी आपको पूरा शरीर ठीक करने की जरूर side effect है तो site पर जाकर NCBI कि आप profit organization है तो अब इसके उपर सारी सर्च पढ़ सकते हैं यो मेरी खुद की बनाई भी नहीं है कोई कि मैंने personal बना लिया है तो ऐसे नहीं करना है hope है कि आपको सारा समझ आ गया होगा इसके अंदर क्या करना चाहिए कौन सी medicine लेनी चाहिए कौन सी लेनी चाहिए आपको है भी या नहीं है तो इन सारी चीज़ों को जानकर ही अपना इलाज करें और जैसे कि मैंने आपको समझाया है कि यह सारी चीज़ें stress की वज़ा से होती है आपको brain को repair करने की जरूरत है उसकी medicine की जरूरत है तो ऐसे नहीं करना चाहिए medicine गल्द तरीक दखाई है मेरे से message करकर बात कर सकते हो नीचे कमेंट कर सकते हो मेरे क्लीनिक पर आ सकते हो मैं कोशिच करूंगा आपके सभी सवालों का जवाब दे सकूं मेरे इस चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर ले रेड कलर का बटन दबा दे और साथ में घंटी का लेकर आते हैं ऐसी मन बनाई बाते हैं इस चैनल पर हम नहीं करते हैं सारे जो वर्ल्ड लेवल के लिट्रेशन वही से हम सारी information लेकर आते हैं इसके विनना मेरी और भी बौछ सारे दोस्तों वीडियो बढ़ी होई हैं जोडों के उपर हड्डी के उपर पेड की ब्मारी आजर के उपर कैंसर के उपर के यह आझए के ऊपर आपके पास उन को ठीक करने के तरीक आपको बटाते हैं तो आप तो दूसरी वीडियो भी मेरे देखें और हमारे साथ जुड़े रहें और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब आपना प्यार साथ में देते रहें